कट्डवी पर करीब पांच लाख लोग रहते और काम करते हैं और तीस लाख सेलानी भी हर साल इसके तटों पर आते जाते रहते हैं क्रिस्मस पर यहां तापमान औसतन 27 डिग्री होता है सर्दियों में समुद्र और खिली धूप पसंद करने वाले लोगों की ये एक पसंदीदा जगए है लेकिन बॉक्सिंग डेट 2004 को यही साफ सुथ्रा समुद्र एक बेहद काला दिन साबित होने वाला था एई ज़र उधर देखो तादी बहुची लहर है इतनी बड़ी लहर ओ मैं गाड़ जादी डादी लेड़ी ओ मैं गाड़ चार से शे मीटर उची है अराम से अंदर आओ अंदर आओ अंदर चलो तादी परिए उची हो एई सुन गाओ एई उची हो उची हो एई जराओ उची हो ज़र उची हो के बाएटू क्या जिए आसे मिला कई है सुबह के नौ बजे हैं क्रिस्मस से अगला दिन है और एक सुनामी दक्षनपूर्वेशिया को बरबाद करने वाली है बॉक्सिंग डे सुनामी आई थी आज तक दर्च किये गए तीसरे सबसे बड़े भूकम के कारण इससे हिरोशीमा पर गिराए गए 23,000 बमों जितनी उर्जा निकली जिससे पूरे अमरीका की छे महीने की विजली की मांग पूरी हो सकती है इस भूकम की वज़े से समुदर की 1200 किलोमीटर लंबी तली 10 मीटर उपर को उठ गई जिससे लहरे हर दिशा में फैल गई सुनामी जोटी लेकिन खुले समुदर में बहुती तेज रफ़तार बाली होती है मगर उतले पानी में पहुँचकर इनकी रफ़तार धीनी हो जाती है शायद अब इसकी रफ़तार 10 प्रतिशत ही रह गई थी लेकिन इसकी उचाई 30 मीटर हो गई थी और ये बहुत ही ताकतवर थी ये लहर भूकम के केंदर से 800 किलो मीटर प्रतिखंटा की रफ़तार से यानि किसी यात्री विमान जितनी गती से आगे की तरफ बढ़ी इसने पूरे हिंद महासागर के तटों पर तबाही मचा दी सबसे ज्यादा असर इंडोनेशिया पर हुआ यहां एक लाग से ज्यादा लोगों की जान गई इस सुनामी की ताकत इतनी ज्यादा थी कि इसने साड़े चार हजार किलो मीटर दूर माजूद अफरीकी महद्वीब के कुछ हिस्सों को भी बर्बाद कर दिया जब सुनामी जमीन से टकराई तो इसकी बेहसाब ताकत और पानी के वजन ने अपने रास्ते में पढ़ने वाली हर चीज बहा दी फिर धीरे धीरे ये कम होने लगी जिन्दा बचे लोग ये सोचकर नुकसान का जायजा लेने लगे और अपने प्रिये जनों को ढूंडने लगे कि ये लहर खत्म हो चुकी है लेकिन आधे घंटे बाद सुनामी की दूसरी लहर आ गए और इससे अंजान लोग पहली लहर के मुकाबले कहीं ज्यादा बड़ी तादाद में मारे गए प्रशांत महसागर के विपरीत 2004 में हिंद महसागर में सुनामी की चेताउनी देने वाली कोई प्रणाली नहीं थी स्थानी लोगों और सैलानियों को ऐसी लहर के आने का पता ही नहीं था दिन खत्म होते होते एक लाख तीस हजार लोग या तो मर चुके थे या गुम थे और लाखों अन्य बेगहर हो गए थे ये सुनामी अब तक के इतिहास की सबसे तबाह करने वाली लहरों में से एक बन गई क्या है झाल में से एक लग, कि ये ये पाल हिंह ये येति पर होते ह्तीक का लाख ट भी मोग सकता दाल झार थैंयों अन्य,